जब आप Call of Duty को ओपन करते हैं तो यहाँ पर एक परमिशन मांगता है, storage permissions allow Call of Duty Mobile to add additional maps, operator and weapons. Some modes are only available after the download. Uh, please tap OK to proceed and accept the permission or tap exit the to close the game. देखिए यहाँ पर आपको स्टोरेज की परमिशन तो लगेगी, क्योंकि जो भी आपके मैप्स डाउनलोड होते हैं, जो भी आपकी एडिशनल फाइल डाउनलोड होती है, वो सब आपके मोबाइल के स्टोरेज में ही जाती है। तो यहाँ पर अगर आप स्टोरेज की परमिशन नहीं देंगे तो आप गेम को नहीं खेल सकते। तो सिंपली आपको ओके करके यहाँ पर परमिशन दे देना है। यहाँ पर डरने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर बेफिक्र होके आप यहाँ पर ओके कर दीजिए और परमिशन दे दीजिए यहाँ पर, और इससे आपका कोई भी लॉस या नुकसान नहीं होगा। तो कुछ पूछना है तो आप मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं आपको उसका रिप्लाई दे दूंगा। वीडियो पसंद आई हो तो Techsore को सब्सक्राइब कर दें। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।